बीसर आप कल प्याज लेकर आए थे जैपुर मंदी में तो अभी तक भीका नहीं हैं कितना लेकर आए थे कि आज मैं डिली के वीडियो भी देक रहा जा तो वहां पर भी ग्राकी ऐसी है हर जगे ग्राकी किसान की हालत बहुत नाजूब है और प्याज भी बहुत पड़ा है और पहले तो सरकार ने एक्षिं को बहुत सबसे पहले दिया सरकार ने जो नोटी इपिकेशन जारी करिया और सुबह यह कानून सरकार ने लागू कर दिया और किसान की योदनाओं के सरकार कोई भी गोषना करती है तो दो-दो साल तक वह नियम लागू नहीं होता है यह सबसे बड़ी भूल है और यह दिसंबर तक लगाया है इन्होंने इकतीस दिसंबर जब तक हमारे पास तो प्य प्रफ़ा माल जाता तो मेरे साथ से बैलेंस नहीं रहता और यहां ग्राकी अच्छी रहती और किसान पर मार भी नहीं पड़ती बिल्कुल आप सभी मंडियां है वह भरपूर मातरा में भरी हुई बर्पूर भरी हुई है यानि बैले रहे जाता अगले दिन फिर इतना हमा पहले तो मैं एक बात सरकार से बोलना चाहता हूं आप इस चैनल के माधियम से के आम आज में दस से पंद्रे किलो प्याज खाते हैं सर महीने दो महीने के अंदर तो उसके बजन कितना पड़ता था 200-400 रूपे और वो कुछ फर्ग नहीं पड़ता उसके 400-500 रूपे से सब्सक्राइब तो इस वज़े से थोड़ा सा दिक्कत आई है नापेड और NCR दिली में तो दोई पाल्टी का महल आ रहा है और दिली में विजार दब रहा है आजाज पुमंडी बहुत दाउन है वहां भी आज का जो भाव था वह उपर में 900 रूपे मन के इसाब रहा साथ सो रूपे से 900 रूपा के बीच में विक्राई सबस heいうこと किम दो ताइब है दो मेरा खुद का खर्चा है दो दिन का दो कट्वा अब मैं गाड़ी बाड़े को क्या दूँगा जो खर्चा लगा पीछे हमारे को खर्चा लगा उसको क्या देंगे हम सरकार को सस्ता करना था तो पैंट्रोल डिजल गेस और अन्य चीजे मार्केट के अंतर बहुत सारी मेंगा चल रही है उसके सब्सक्राइब को ध्यान देना चाहिए था बिल्कुल बिल्कुल सर्था ने उसमें तो कुछ ध्यान ने दिया आँ सर सभी बात है वाकि आप जैसे प्याज़ की बात करें तो कितना प्याज लगा था अपने याज सर हम लगाए शाट अर्ट बीगो साथ और आपके बार क्या उम्मीद है सब्सक्राइब करेंगे तेन साल में इतना प्रेशान है प्याज में हमारे पुरे एरिये की हम पुरे एरिये की बात कर रहे हैं और चोटे बड़े भूपारी भी है इसाद से पैसे लेकर किसी देट चोटा मोटब युपार कर लिया वह भी व तो यहनी जो आपने साथ भी गए में प्याज लगाया था तो कुछ फायदा देख रहे हैं नुक्सान जाता है नुक्सान है फायदा तो ही नहीं इस रुपए का कि लोगा खर्चा है तो इसलिए खर्चा जादा बढ़ गए गर्मी वाले प्याज में इतना जैसे खर्चा तो आप 20 रुपए बता रहे हो नहीं आता है हम तो गर्मी वाड़ा भी लगा रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल यह आपके बार जो खराब हुआ है इसके वाज़े ज्यादा खर्चा बढ़ता है और इसको डबल बार्दान लगाना पढ़ता है पहले बार्दार में डाल देते तो सब जैसे महरास्ट वाले किसान है वो जैसे जालियों में करते हैं तो उस तरिके से जैड़ बनाके अच्छा अलगलग अलगलग सिस्ट्म है हम बार्दान के अंदर ही रखते हैं और यह जो थाहूला है पुसकर है पिसागण है अज़वेर का अजुबद्यू यह लोग सब्सक्राइब है और उसमें भी घ्राकी नहीं उसमें भी घ्राकी नहीं है और माइस तो ठीक है सर चुट-पूट एक दो लाट जब ज़्यदा बीस तीस कटा उसका बाव नहीं होता है हमारे पास कल यह एक लाट था वो सोदेर रिपें भी का है अज अभी अभी एक साड़ी सोड़ी रिपें भी का है लाट सा बड़ी अमाल था वो भी तरा कि नहीं है तो करे क्या बेचने वाले की मजबूरी है यह वाला आपका है यह सर बीस बीस में मांग रहे इसका आइकर बीटी में और फिकिटी नियुक्त रेटोंच के EXPORT था चेल सरकार सब्सक्राने सब करते हैं बहुत अच्छी है वार विदेश के अंदर कुछ भी करते हैं कुछ भी अच्छा किया होगा ठीक है दोजार चुदे गंदर मेरे को याद है तेन सो चिन्नु रूपे में के स्लेंडर मिल रहा था वह आज एक सो पीस में मिल रहा है और डिजल पेंट्रोल पचास साट रुपे था वह आज एक सो रूपे से बाहर चला गया से इन पर ज्यान नहीं दिया मोजी जी ने बिल्कुल सरकार को भी जान जाना चाहिए इसके बिल्कुल कोई की गोरनी के सब्सक्राइब तो और वार जैसे अब चुनाव आने वाले हैं तो क्या रूख है आप तो अने वाले क्या करें रोट रहे नहीं है सबी पाल्टी हमारे को कोई भी जन परती निदी ने ता गाम के अंदर आ बड़े बड़े करता है जैसे मानलो दूसरी फसले है जैसे अब अनाज लेती है गोवर्मेंट तो अगर किसानों का प्याज जैसे निकलता है उसी दोरान ले या फिर फोड़ा सा एक-दो मेने के बाद सुक जाता है उसके बाद ले ले सरकार में इस पर इसा करना चाहिए पर्तम तो सरकार को प्याज खरीदना ही नहीं चाहिए लगा कर देवे और आम आदमी से खरीदना चाहिए अभी जो में बता रहे हैं अभी खरीद चलू कि यह नपेडवाड़ाने तो 2010 रूपे में तो सर आम आदमी से नहीं खरीदेगा वह भी कुलेटी खरीदेगी बिल्कुल और महाराष्ट के अंदर है तो साब दो लाग मेट्री टन प्याज खरीदेगी सरकार उसे क्या फरक कि यह बूले सरकार की और उसके चक्र में जो टोप क्वाल्टी का माल अगर 2400 रुपे खरीद जा रहा है तो जो अगर गाहों की एकता ऐसे हो जाए ना सब्सक्राइब करेंगे अगर गाहों की एकता ऐसे हो जाए अगर कोई भी नेता मैं तो किसी भी पार्टी का नहीं हूं मैं गाता हूं अगर घाम में आकर कोई बोलता है कि हम यह करेंगे वह करेंगे गोवर्मेंट को भी कानून बना देना चाहिए कि जो लिखित में आप वादेगर के आ रहे हो हमारे गाहों के अंदर अगर जन परतिनिती आता है तो हम उनको खरीखोटी सुनाते हैं अच्छा जाता है शर्म के मारे नीचे मुग करके चले जाता दूसरे गाहों के जाके भख्ये रेली करने लग जाता उसकी शरम ना कूछ है शर्म नहीं उसको और सर्थे को बोट तो आप नहीं दोगे तो भाई साब देदेंगे भाई साब नहीं देंगे तो यह देदेंगे सरकार दो बननी है तो क्या कहना चाहोगे लास्ट में सरकार को कुछ अगर कोई वीडियो के माद्दें से अबादी किसान फेतों पे निर्वर है और अगर किसान कुछ नहीं करेगा तो शेयर के अंदर लोग खाएगा क्या सर एक ऐसा देस है मेरा दिमाख में नहीं हारा कौन सा देस है जहां पर आप प्याज अपने इसाव से नहीं लगा सकती यानि प्याज या कोई भी फसल सरका निश्चित करती है कि इतना रखबा लगेगा इस फसल का इतना लगेगा इतना हर चीज का उसने डिसाइड कर रख है तो वो कानून अगर यहां पर आज यहां भी कर देना चाहिए तो जहां प्याज नहीं होती वह भी किसान सोचता है कि मैं प्याज बेचलों क्रोड़ पत कुछ लोग जैसे कमेंट करके मां ये बोलते थे हैं कि जैसे मालो किसान भाई है ना क्यों लगाते है इतना प्याज कि जानने वाले नहीं है सबसे बड़ी बात तो यह है नहीं तो को नेता समझ आए नहीं किसान अपना राग रो रहा है को सुने वाला नहीं किसान की को सुने वाला नहीं है चलो जी सर आपके बाद कोई ना कोई तो सुने शालो साथ हम अपने चैनल के माधियम से इसी को थे ठीक है और नहीं हम तो हमारा रोना रो रही है विस सहरे किसान बैठ इप शारे किसान है लिगूल बिल्कुल किसान है जैसे नाफेड की सुनती है या जो दूसरी कंपनिया उनसे पूछ लेती है कि क्या मार्केट में क्या चल रहा है फिर उसके अलावा जो गोदी मीडिया वो भी दिखा देता है या तो देखो अब यहां पर प्याज 15 से 20 रुपए मुश्किल से विक रहा है और भार वही 40 रु प्याज यहाल 21 में हुआ था और 23 में होने जा रहा है कभी-कभी मुक्त मिलता है तो मिलना जीए अगर मुक्त मिलता है तो उसमें सब्सक्राइब डाल देती है बिसक्ति सांग पैसे नहीं मिलते हैं जालो जी सब्सक्राइब कर दोड़ना चाहिए अट पर लाती है और बात आप जो बोल रहे हैं यह हर जगें किसान बोलता है पर वो करता नहीं है किसानों में एकता नहीं है सब्सक्राइब लगा हुआ है अगर सरकार को खतरा लग रहा है कि प्याद जादा जाए गिवार जाया कि तो बार से मतलब है लुए अफगानिस्तान से आ रहा है जालो जी सब्सक्राइब लॉली पोप लागोड यह बिल्कुल नहीं को रहे जालो जी सब्सक्राइब करेंगे अफ़ीवास जरूटा करेंगे राज राजी सरकार को या केंदर सरकार अब केंदर तो हमारे हाथ में लिए राजी सरकार तो कुछ गाहों के अंदर हम निवास करते हैं हमारे विदान सबसेतर तो थोड़ा होता है लोग सबसेतर बड़ा होता है उसके नहीं कुछ बता नहीं सकते हैं हमें आफके चैनल के माजिन से कहीं मीडिया देट आफ्टा था हम इसा कि महारे थी वह दो क्या परिवड़ता निकाल रहे हैं तो तो बहुत प्रेसानी से पत्र तला रहे हैं लोग रुट कर रहा था तो नहीं जा रही है आप ऐसा किसान भाई जो भी है गाहों के जो होते हैं गाम में कभी आते हैं ने ता तो उसनी नहीं ना दो शिदी सी बात भाई या तो मांगे पूरी करो कोई सुनने वाले नहीं है और जो कोई कोई अगर किसी की मांग है वो उठाता है तो उसका दवा दिया जाता है अगर शुनता कोई बिलकुल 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 अभी हमारे बोपाल गड़ में जो सब्सक्राइब कानून नियम है यह जो काम है उसकी जो किस अदार पर मांगा जाता है यह बिलकुल बिलकुल सरा ऐसा ही होता है चलो जी सर धन्यवाद आपका जन्यवाद सराल जाता है जादा है आवाज पहुंचने ते यह सब्सक्राइब का दिलकुल सरा अधना।